नमस्कार दोस्तों, BHIC 103 history honours first year में आप सभी स्टूडेंट्स होंगे। दिसंबर 2023 पेपर, बिल्कुल लेटेस्ट पेपर के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कुछ मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो एग्जाम में बार-बार आते हैं। और यहाँ पे हम हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों मीडियम में इस पेपर को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। ये केवल पाँच मिनट शो है। फाइव मिनट शो में हम क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कीवर्ड्स को हाईलाइट करते हैं इन बोथ लैंग्वेज। तो आप फोकस करना, आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस एग्जाम में देखने के लिए वहाँ मिलेंगे। History of India का ये सेकंड पार्ट है, तीन घंटे का आपका पेपर होने वाला है, सौ नंबर का आपका पेपर होगा, पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं चार सौ शब्दों में। It means total दो हज़ार शब्दों के आसपास आपका पूरा ही पेपर ये समाप्त हो जाएगा। दो हज़ार शब्दों में आप पूरा पेपर यहाँ पर समाप्त कर चुके होंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, सातवाहन शासक। आपको पता है सातवाहन शासक ही एकमात्र ऐसे शासक हुए हैं जो आप कह सकते हैं सातवाहन शासकों ने, जिन्होंने आप कह सकते हैं पितृसत्तात्मक व्यवस्था को न अपना के मातृसत्तात्मक व्यवस्था को अपनाया, माता की वंश परंपरा को आगे चलाया। आई डायनेस्टी बेस्ड ऑन आप कह सकते हैं किस पे, वुमेन और मदर, ठीक है। Explain early state formation in Deccan with the reference to the Satavahana. आप बताइए किस तरीके से अर्ली स्टेट का क्या हुआ, फॉर्मेशन हुआ सातवाहन शासन में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सातवाहन वंश से क्वेश्चन यहाँ पर आया है। Major Indian trading ports from, आपको बताना है भारत के प्रमुख बंदरगाह कौन कौन से प्रमुख बंदरगाह हुए वो आपको यहाँ पर बताने हैं। टाइम पीरियड आपको दिया है, प्राचीन भारत का टाइम पीरियड दिया है, बीसीई से लेकर बीसीई तक का ही है। तो प्रमुख बंदरगाह कौन कौन से हुआ करते थे ये आपको बताने हैं। क्लियर, ये बात याद रहेगी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो रिपीट होंगे उन पर मैं स्टार लगाऊंगा, इंपॉर्टेंट पर भी स्टार लगाऊंगा। Explain the political expansion of Gupta period. देखिए या तो सातवाहन या फिर गुप्ता में से एक क्वेश्चन जरूर आता है, रट लेना। गुप्ता पीरियड को अच्छे से पढ़िए। गुप्ता पीरियड की आप कह सकते हैं इकोनॉमिक, सोशल और आप कह सकते हैं कल्चरल जो डेवलपमेंट है, क्योंकि आपको पता है golden period of art and craft है ना, कहा जाता है ना इसको development of art and craft का गोल्डन पीरियड गुप्ता पीरियड को बहुत इंपॉर्टेंट है। तिन्नई कॉन्सेप्ट आपको पता है साउथ इंडिया का ऐसा कॉन्सेप्ट है, बार बार एग्जाम में छपता है, तिन्नई कॉन्सेप्ट है ना, एग्जाम में बार बार छपेगा ये। टेरिटोरियल कंट्रोल ऑफ शुंग वंश, शुंग वंश से आपसे यहाँ पर पूछा है किस तरीके शुंग वंश, आपको पता है मौर्यन डायनेस्टी को समाप्त करके, आप कह सकते हैं मौर्यन डायनेस्टी को समाप्त करके मगध के ऊपर शुंग वंश आया था, ये चीज। तो जो दिन पे ट्रिपल स्टार लगा रहा हूँ उन्हें ध्यान से पढ़ना है आपको, बाकियों को थोड़ा सा स्किप करना है। ये टाइम पीरियड इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर आपको हुएन सांग जो आपकी चीनी यात्री हैं वो भी आपको देखने के लिए मिलेंगे, है ना। इसके अलावा कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन, कभी आपसे कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन पूछेगा तो कभी आपसे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स पूछेगा। यहाँ हो जाता है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, कभी तो आपसे कहेगा इस पीरियड के पोर्ट्स बताइए और कभी कहेगा आप इस पीरियड के हमें इंपॉर्टेंट क्या कहिए कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन बताइए। दोनों में से एक आपसे हंड्रेड परसेंट यहाँ पर पूछा जाएगा। सेक्शन सेकंड, सेक्शन सेकंड को देखिए, डिस्क्राइब द, आप कह सकते हैं revival of trade and urbanisation in the early medieval period. आप बताइए पूर्व मध्यकाल का जो समय है उसके अंदर व्यापार किस तरीके से होता था और अर्बनाइजेशन किस तरीके से होता था। पूरा जो मेडिवल पीरियड है उसको दो भागों में बांटा गया है। एक पूर्व वाला है जिसमें आप देखेंगे इन्वेजन, अरबों का आक्रमण यहाँ पर हुआ, अरेबिक इन्वेजन यहाँ पर हुआ, है ना, और लेटर वाला क्या है, दिल्ली सल्तनत वाला, ठीक है। इसके बाद एग्जामाइन, आप कह सकते हैं examine the position of women through the institution of marriage, property, proprietary rights and widowhood. आपको बताना है महिलाओं की स्थिति बतानी है आपको, महिलाओं की स्थिति इस टाइम पीरियड में क्या रही, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लेकिन जब आप इन्हें बताएंगे, जब आप इन्हें बता रहे होंगे तो किन किन को ध्यान में रखना है, आपको बताना है मैरिज किस तरीके से उनकी होती थी, कौन कौन सी प्रथा थी, प्रॉपर्टी पर उनके राइट किस तरीके के होते थे, और साथ में विडोहुड, है ना, विधवा महिलाओं के साथ क्या किया जाता था, विडोहुड किस प्रकार की थी, वो चीज़ आपको बतानी है। क्लियर? चलिए, in what ways did the organisation of craft production rural areas different from that in urban centres. देखिए सातवां क्वेश्चन समझने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट है। In what ways did the organisation of craft production, बताइए क्राफ्ट प्रोडक्शन की जो ऑर्गेनाइजेशन थी रूरल एरियाज में differ from that in urban centres during the six to thirteen century. आप बताइए रूरल एरिया में जो क्राफ्ट की क्या थी आपकी ऑर्गेनाइजेशन थी वो अर्बन एरिया से किस तरीके से अलग थी, ये बात आपको यहाँ पर बतानी है। रूरल एरिया की ऑर्गेनाइजेशन अर्बन एरिया से किस तरीके से डिफरेंट थी। ये क्वेश्चन थोड़ा नया टाइप का है इसलिए रिपीट कम ही होगा। यहाँ से क्वेश्चन एक ना एक रिपीट होगा, मैं आपको बताऊंगा कौन सा। टेंट्रिज्म एक क्वेश्चन यहाँ पर है, है ना, प्राकृतिक और पाली, प्राकृत और पाली भाषा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको पता है अशोक के अभिलेखों में इन्हीं भाषा का इस्तेमाल किया गया था। गांधार स्कूल ऑफ आर्ट, है ना, गांधार स्कूल ऑफ आर्ट पर क्वेश्चन, और एस्ट्रोनॉमी इन अर्ली इंडिया, ये इनमें से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मुझे लगा प्राकृत और पाली वाला। बाकी क्वेश्चंस आप थोड़े थोड़े से रफली पढ़ लेंगे तो चल जाएगा, पर इसे जरूर सॉल्व करना। क्लियर? चलिए बात करते हैं इसी क्वेश्चन पेपर को HINDI MEDIUM में भी डिस्कस करेंगे बहुत फास्ट रिवीजन के साथ। देखिए नाम हो गया है भारतीय इतिहास का विषय सेकंड, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हाईलाइट करेंगे। सातवाहन कौन थे, इनका गठन किस प्रकार हुआ। सातवाहन कौन थे, इनका गठन दक्षिण भारत में दक्कन पठारी क्षेत्र में किस प्रकार हुआ। ट्रिपल स्टार क्वेश्चन एग्जाम में बार बार छपने वाला सवाल इंपॉर्टेंट है, ये ये छपेगा। ठीक, इसके बाद गुप्त वंश, गुप्त वंश का राजनीतिक विस्तार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस टाइम पीरियड के बीच में चाहे आपसे व्यापारिक बंदरगाह पूछे या फिर आप कह सकते हैं संगठन पूछे, ये इंपॉर्टेंट है। तीनों प्रणाली पर कमेंट का क्वेश्चन आता ही आता है, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जिन पर मैं ट्रिपल स्टार लगा रहा हूँ उन्हें आप ध्यान से कर लेना। ये सिमिलर पैटर्न का सवाल है। इस समय अवधि के बीच में व्यापारिक बंदरगाह आपसे पूछे या फिर क्या पूछे आपसे, व्यापारिक संगठन ऑर्गेनाइजेशन आपसे पूछ ले, दोनों में से एक क्वेश्चन एग्जामिनर के फेवरेट है, है ना। शुंग वंश ह्वेनसांग एक यात्री हुए, ये क्वेश्चन और ये वाला शुंग वंश का क्षेत्रीय नियंत्रण का क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आप कह सकते हैं कहीं से कुछ भी दे दीजिए, कमेंट वाले जो क्वेश्चन है ये इस तरीके के क्वेश्चन है, कहीं से कुछ भी आपको क्या दिया गया है यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। साथ साथ मैंने कहा था सेम ही टाइम पीरियड है लगभग, लेकिन इस बार क्या पूछा वाणिज्यिक संगठन, और अभी आपसे क्या पूछा था, आप कहेंगे सर अभी व्यापार पूछा था, अब व्यापारिक संगठन हमसे पूछा जाने लगा। कहानी समझ में आई, आप कहेंगे डन सर।
प्रारंभिक मध्यकाल में, शुरुआती मध्यकाल में व्यापार और शहरीकरण किस प्रकार था, मध्यकाल का बात यहाँ पर हो रही है। महिलाओं की स्थिति किस किस के संदर्भ में, विवाह किस तरीके से होते थे, संपत्ति पर अधिकार क्या था और वैधव्य क्या था, है ना, विधवा विवाह की स्थिति किस तरीके की थी, विधवा महिलाओं की स्थिति किस तरीके से थी, सॉरी। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए। छठी से आप कह सकते हैं तेरहवीं शताब्दी के बीच ग्रामीण क्षेत्रों में जो शिल्प उत्पादन होता था वो और शहरी क्षेत्रों में जो शिल्प उत्पादन होता था उसमें किस प्रकार का आपको अंतर देखने के लिए मिलता है। जबरदस्ती का बनाया हुआ क्वेश्चन है, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होता। तंत्रवाद की यदि बात करें तो आपको पता है वेदों में जो यजुर्वेद है वो तंत्र का वेद माना जाता है आपका, ठीक है। तो ये चीज है तंत्रवेद। प्राकृत और पाली भाषा मैंने आपको बताई थी, प्राचीन भाषाओं में सबसे इंपॉर्टेंट। गांधार का कला विद्यालय और प्रारंभिक भारत में खगोल विज्ञान, ये क्वेश्चन भले ही ना आए पर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बात मैंने आपको बता दी। तो उम्मीद है इस क्लास में आपको पसंद आया होगा। हिंदी प्लस इंग्लिश मीडियम के सात मिनट के सेशन में आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अगर आप इसकी कौन सा क्लास चाहते हैं हिंदी या इंग्लिश में तो कमेंट करें। आज के लिए केवल इतना ही दोस्त, थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।